Hello good morning students. आज अपन क्वांटम मैकेनिक्स में डिस्कस करेंगे नेक्स्ट लेक्चर क्वांटम यांत्रिकी में संकारक ऑपरेटर। और ऑपरेटर्स जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इससे पहले अपन पढ़ चुके हैं कि तरंग फलन का परसामान्यकरण क्या है, लंब कोणीयता क्या है, और इससे जस्ट पहले जो टॉपिक किया था अपन ने वो था प्रोबेबिलिटी करंट डेंसिटी, प्रायिकता धारा घनत्व है। आज अपन डिस्कस करने वाले हैं कि ऑपरेटर्स क्या होते हैं और ऑपरेटर से रिलेटेड एग्जाम में एक क्वेश्चन अपने से कंफर्म पूछता है। और ऑपरेटर जो है वो कंपटीशन एग्जाम से रिलेटेड और जो हाई लेवल के एग्जाम हैं उनमें भी ऑपरेटर्स है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो बिल्कुल इजी टॉपिक है। तो अपन बात कर लेते हैं कि संकारक क्या होता है, ऑपरेटर क्या होता है कि किसी भी सब्जेक्ट के अंदर ऑपरेटर एक ऐसा कोई सिंबल होता है जो किसी भी फंक्शन के ऊपर जब अप्लाई होता है तो उस फंक्शन को चेंज कर देता है, यानी उस फंक्शन में चेंज करता है। जैसे अपन बात करें कि अपने पास कोई दो नंबर्स हैं टू एंड सेवन, एक ऑपरेटर अपन इनके बीच में लगा दें प्लस, तो प्लस ऑपरेटर अपन इसके बीच में लगाएं तो ये दोनों को ऐड कर देता है। ऐसे ही माइनस करें तो ये इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करता है, मल्टीपल करें तो ये दोनों को मल्टीप्लाई करके वैल्यू देता है, और ऐसे ही डिवाइड करें तो कोई और नई वैल्यू अपने पास आ जाती है। तो ऑपरेटर क्या होता है कि ऑपरेटर एक ऐसा सिंबल है अपने आप में, एक ऐसा संकेत है, जब भी किसी क्वांटिटीज के ऊपर अप्लाई होता है तो उस क्वांटिटीज की वैल्यू चेंज कर देता है। जैसे मल्टीपल लगेगा इनके बीच में तो टू और सेवन को चेंज करके कोई नई वैल्यू अपने पास मिल जाएगी। तो ध्यान रखना है, ऑपरेटर अपने आप में एक ऐसा सिंबल है जो किसी भी संख्या के ऊपर या किसी भी फंक्शन के ऊपर लगता है तो उसमें चेंज कर देता है। अपने physics के अंदर काफ़ी सारे ऑपरेटर्स हैं, तो सबसे पहले अपने को ये जानना है कि ऑपरेटर्स होते क्या हैं। तो डिस्कस करें कि संकारक जो है ऑपरेटर एक ऐसा ऑपरेशन है, एक ऐसी संक्रिया है जो किसी फलन के ऊपर लागू होता है तो नया फलन प्राप्त हो जाता है। तो ये इसकी डेफिनेशन रहने वाली है। अपन बात करें कि संकारक, संकारक एक ऐसी गणितीय संक्रिया है, मैथमेटिकल ऑपरेशन है। संकारक एक ऐसी गणितीय संकार संक्रिया है जब इसे किसी फलन पर, जब इसे किसी फलन पर लागू किया जाता है, जब इसे किसी फलन पर लागू किया जाता है तब अन्य नया फलन प्राप्त होता है, नया फलन प्राप्त होता है। तो ये ऑपरेटर की डेफिनेशन है संकारक की। संकारक एक ऐसी गणितीय संक्रिया है, मैथमेटिकल ऑपरेशन है, जब इसे किसी फलन पर लागू किया जाता है, यानी किसी फंक्शन के ऊपर इसे अप्लाई किया जाता है, तो अदर कोई न्यू फंक्शन है वो अपने को प्राप्त होता है। ध्यान रखना है, संकारक एक ऐसी गणितीय संक्रिया है जिसे किसी फलन के ऊपर अपन लागू कर दें तो कोई नया फलन जो है प्राप्त होता है। जैसे, और इसको सामान्यतः कैप के द्वारा व्यक्त किया जाता है। अपने क्वांटम मैकेनिक्स में कोई भी ऑपरेटर जो है उसके ऊपर अपन कैप लगाएं तो अपने को पता चल जाता है कि ये कोई ना कोई ऑपरेटर है, संकारक है। इसे सामान्यतः, इसे सामान्यतः ए कैप द्वारा व्यक्त किया जाता है। It's represented by A cap. इसे ए कैप के द्वारा व्यक्त किया जाता है। तो अपन ने यहां यह कहा कि संकारक कोई गणितीय संक्रिया है, किसी फंक्शन के ऊपर लागू करें। मान के चलो अपने पास क्वांटम मैकेनिक्स में कोई वेव है, उस वेव को श्रोडिंगर सर ने फाई साई से डिनोट किया है, यानी किसी भी वेव को वेव फंक्शन की सहायता से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो ये अपने पास कोई वेव फंक्शन है साई। मैं आपसे ये कहता हूं कि इसके ऊपर ए कैप ऑपरेटर है वो ऑपरेट करना है। तो किसी भी फलन के ऊपर जब कोई ऑपरेटर लगता है तो नया फलन प्राप्त होता है। लेट से दिस इज फाई। जैसे अपन टू और सेवन के बीच में मल्टीपल का करें तो इनका जो प्रोडक्ट होता है वो फोर आता है, कोई नई वैल्यू अपने पास आती है। तो इस सिंबल का कोई ना कोई महत्व है। तो ऐसे ही अपने physics के अंदर इस ऑपरेटर का इंपॉर्टेंस है। ये ए कैप इस साई के ऊपर लगा तो अपने को नया फंक्शन मिल गया फाई। तो ध्यान रखना है फाई है ये अपने आप में कोई नया फंक्शन है। जब ऑपरेटर साई है, ऑपरेटर ए कैप है, ये साई के ऊपर लगा तो अपने को साई नहीं मिलेगा, कोई नया फंक्शन मिलेगा जिसको अपन क्या बोलते हैं, फाई बोलते हैं। इसके बाद में अपन डिस्कस करें सबसे पहले अपन डिस्कस करें कि रैखिक संकारक क्या होता है। कई सारे ऑपरेटर्स अपन पढ़ेंगे, तो डिफरेंट डिफरेंट ऑपरेटर्स हैं, ये डिफरेंट डिफरेंट वर्क करते हैं। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं रैखिक संकारक की। अपने physics में कई सारे संकारक हैं, अपन एक एक करके इसको पढ़ेंगे और कोई भी एक ऑपरेटर के बारे में एग्जाम में अपने से पूछेगा। तो सबसे पहले अपन डिस्कस कर लेते हैं कि रैखिक संकारक क्या है। Linear operator, इसको क्या बोलेंगे अपन? Linear operator. ऑपरेटर क्या होते हैं अपने समझ में आ गया। कोई भी फंक्शन के ऊपर जब अप्लाई होता है तो अपने को कोई नया फंक्शन है वो मिलता है। अब देखो रैखिक संकारक क्या है। इतना कंफर्म हो गया कि कोई भी संकारक किसी फंक्शन के ऊपर लगेगा तो नया संकारक अपने को, नया फलन अपने को मिलेगा। रैखिक संकारक क्या होता है? एक रैखिक संकारक वह संकारक होता है जो एक इक्वेशन को फॉलो करेगा। एक रैखिक संकारक, एक रैखिक संकारक वह संकारक है जिसके लिए एक Linear operator एक ऐसा ऑपरेटर है जिसके लिए एक कंडीशन फॉलो होनी चाहिए। देखो जिसके लिए क्या हो कि जैसे अपने पास साई वन और साई टू कोई दो भी दो वेव फंक्शन है, एक कण गति करेगा उसके साथ जो तरंग होगी उसको लिख दिया साई वन से, कोई दूसरा पार्टिकल गति कर रहा है उसको लिख दिया अपन ने साई टू से, और ये दोनों योग के रूप में है, यानी psi one plus psi two है। इनके ऊपर कोई ऑपरेटर एक ऐप अपन ऑपरेट करें तो कुछ अपने को ऐसा मिलना चाहिए, ये ऑपरेटर अलग अलग लगना चाहिए इन दोनों के ऊपर, यानी A cap psi one plus A cap psi two. तो ये संकारक ए कैप अपने आप में क्या होगा, रैखिक संकारक कहलाएगा। यदि कोई भी संकारक इस समीकरण को सेटिस्फाई करता है, यानी साई वन और साई टू अपने पास दो वेव फंक्शन हैं, उन दोनों के योग के ऊपर एक संकारक अपन ने अप्लाई किया तो ये ऑपरेटर इन दोनों के ऊपर अलग अलग तरीके से लगना चाहिए। यानी अपन इसको लैंग्वेज में लिखें तो अर्थात, तो ये रैखिक संकारक है। देखो अर्थात अपन ये लिख दें कि दो फलने, दो फलनों के योग पर किसी संकारक को लागू करते हैं तो वही परिणाम आता है जो उन फलनों के ऊपर अलग अलग संकारक अपन क्या करें, <clears throat> लागू करें। यानी अर्थात यदि किसी फलन, किसी फलनों के योग पर एक संकारक लागू होता है, यानी ये दो फलन है, कोई भी दो फलन है, इनके योग पर संकारक लागू हो गया, लागू होता है तो वही परिणाम प्राप्त होता है, वही परिणाम प्राप्त होता है जो अलग-अलग फलनों पर संकारक लागू करने पर प्राप्त होता है। तो ये जो लैंग्वेज है ये तो अपन ने इसे लिखी है, कोई भी दो फलनों के योग पर एक संकारक लागू होता है तो आपको रिजल्ट वही मिलेगा जो इन फलनों पर अलग-अलग संकारक लगाने से प्राप्त होता है। तो ये है अपना रैखिक संकारक। उसके बाद में अपन <clears throat> डिस्कस करेंगे कि एग्जाम में पूछता है कि रैखिक संकारक किसे कहते हैं और रैखिक संकारक की विशेषताएं क्या है, प्रॉपर्टीज ऑफ linear operators. तो ये रैखिक संकारक आपको ध्यान रखना है। <clears throat> कोई भी संकारक रैखिक संकारक कहलाता है जिसके लिए ए कैप को psi one plus psi two के ऊपर अप्लाई करें तो सेम वैल्यू आनी चाहिए, यानी ये अलग अलग लग जाएगा, A cap psi one plus A cap psi two. तो इसको अपन linear operator कहेंगे। अब डिस्कस कर लेते हैं कि रैखिक संकारक की विशेषताएं क्या क्या है, एक रैखिक संकारक की प्रॉपर्टीज क्या क्या है।
अब अपन डिस्कस करेंगे कि रैखिक संकारक की विशेषताएं। आज अपन केवल एक संकारक की बात करेंगे। अपने क्वांटम मैकेनिक्स में काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑपरेटर्स हैं, सभी को एक एक करके अपन पढ़ेंगे, उनकी विशेषताएं पढ़ेंगे। तो रैखिक संकारक की विशेषताएं, प्रॉपर्टीज ऑफ linear operator, रैखिक संकारक की विशेषताएं। देखो, सबसे पहली जो विशेषता है, इस विशेषता का नाम है योगात्मक संकारक। यानी रैखिक संकारक क्या है? एक योगात्मक संकारक है, यानी एडिटिव ऑपरेटर्स है। इसको अपन क्या लिखें? एडिटिव ऑपरेटर्स है। तो योगात्मक के नाम से स्पष्ट है कि दो फलों का या दो ऑपरेटर्स का अपन योग करें तो योगात्मक संकारक का मीनिंग ये है, एडिटिव ऑपरेटर्स का मीनिंग ये है कि दो संकारकों का योग करें और वो दोनों संकारक कैसे होने चाहिए? रैखिक संकारक। क्योंकि अपन क्या पढ़ रहे हैं? रैखिक संकारक की विशेषताएं पढ़ रहे हैं। तो दो कोई भी रैखिक संकारक लें, एक मान लें अपन ए कैप, दूसरा मान लें बी कैप, ये अपने आप में कोई रैखिक संकारक है। इन दोनों का अपन योग करें तो वो योग जो अपने को प्राप्त होगा वो योग भी क्या होना चाहिए? रैखिक संकारक होगा। ये इसकी पहली प्रॉपर्टी है। तो अपन लिख दें, यदि ए कैप तथा बी कैप दो कैसे संकारक हैं? रैखिक संकारक हैं। यदि ए कैप तथा बी कैप दो रैखिक संकारक हैं तब इनका योग भी रैखिक संकारक होता है। और इसको अपन प्रूव भी कर सकते हैं। तो ध्यान रखना अपने को कि कोई भी दो रैखिक संकारक हैं, ए कैप और बी कैप, तो उनका जो योग है वो भी क्या होगा? रैखिक संकारक होता है। ये प्रॉपर्टी कहलाती है फर्स्ट प्रॉपर्टी, यानी योगात्मक संकारक, एडिटिव ऑपरेटर्स। तो सबसे पहले रैखिक संकारक की विशेषता जो है वो है योगात्मक संकारक, यानी दो रैखिक संकारकों को अपन ऐड करें तो उनका जो योग होगा वो भी क्या होगा? रैखिक संकारक होना चाहिए। यानी अपने पास कुछ ऐसा है, यानी कोई अपने पास वेव फंक्शन है साई, तो वेव फंक्शन जो साई है इसके ऊपर एक ऑपरेटर ऑपरेट होता है, A cap plus B cap, यानी ए कैप और बी कैप दो रैखिक ऑपरेटर हैं, इनका योग करके फिर अपन ने किसी फलन के ऊपर ऑपरेट किया तो अपने को कैसे मिलेगा कुछ, ये ए कैप भी लगेगा साई के ऊपर प्लस बी कैप भी लगेगा साई के ऊपर, क्योंकि ये साई दोनों के मल्टीपल में है। तो इसको अपने ऐसे भी लिखते हैं A cap psi plus B cap psi. कोई तीसरा फंक्शन होता, ऑपरेटर होता प्लस सी कैप, यानी A cap B cap C cap तीन ऑपरेटर होते, तब किसी फंक्शन के ऊपर लागू करते तो क्या आता, यहाँ आता A cap plus B cap plus C cap, psi के ऊपर ऑपरेट करते तो क्या आता है A cap psi plus B cap psi plus C cap psi. तो इस प्रकार का अपने को अपने पास ऑपरेटर आता। तो ये है योगात्मक संकारक, यानी किसी भी फंक्शन के ऊपर योग के रूप में दो लीनियर ऑपरेटर्स को अपना अप्लाई करें तो ये जो linear operator ऑपरेटर है अलग अलग लगेगा, तो, तो भी अपने पास जो रिजल्ट मिलेगा वो भी क्या होना चाहिए, रैखिक संकारक होना चाहिए। एक नोट करके अपन लिख लेते हैं कि जो रैखिक संकारक जो होता है वो क्रम विनिमय नियम का पालन करता है। रैखिक संकारक, रैखिक संकारक क्रम विनिमय नियम का पालन करता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। रैखिक संकारक जो होता है वो क्रम विनिमय नियम का पालन करता है, कम्यूटेटिव लॉ का फॉलो करता है। जैसे A cap plus B cap एक रैखिक संकारक है, क्योंकि ए और बी कैप यदि दोनों रैखिक संकारक हैं तो इनका योग भी क्या होगा, रैखिक संकारक। तो इसको अपन ये भी लिख सकते हैं B cap plus A cap, this is commutative law. ये क्रम विनिमय नियम है, यानी किसी फंक्शन जैसे यहां लगाया था अपन ने A cap plus B cap लगाया साई के ऊपर, तो अपन B cap plus A cap लगाएं साई के ऊपर तो सेम रिजल्ट मिलेगा आपको। चाहे A cap plus B cap लगा दे या इसको क्या लिख दे, B cap plus A cap, B को पहले लिख दे ए को बाद में लिख दे। तो इस लॉ को अपन बोलते हैं कम्यूटेटिव लॉ, कम्यूटेटिव लॉ। तो नोट में अपने को ये ध्यान रखना है कि रैखिक संकारक कौन से नियम को पालन करता है। रैखिक संकारक जो होता है ये क्रम विनिमय नियम को पालन करता है। ये है इसकी फर्स्ट प्रॉपर्टी। अब अपन सेकंड प्रॉपर्टी का डिस्कस कर लेते हैं।
पहली जो प्रॉपर्टी है वो क्या है, एडिटिव प्रॉपर्टी, यानी योगात्मक संकारक। दो रैखिक संकारकों को आप जोड़ोगे तो उससे जो आपको रिजल्ट मिलेगा वो भी क्या होगा, रैखिक संकारक होगा। दूसरा अपन बात कर लेते हैं गुणात्मक संकारक। गुणात्मक संकारक यानी मल्टीप्लेटिव, मल्टीप्लेटिव Operator. गुणात्मक संकारक जो है वो देखो क्या होता है, अपन इसको क्या लिख सकते हैं देखो, यानी ए कैप और बी कैप अपने पास कोई दो रैखिक संकारक हैं, जिस प्रकार से उनका योग जो है A cap plus B cap किसी साई के ऊपर अपन ने ऑपरेट किया, उसी प्रकार से अब की बार उनका गुणनफल जो है वो किसी साई के ऊपर अपने फंक्शन के ऊपर ऑपरेट करें, तो ये संकारक जो है वो क्या कहलाएगा, गुणात्मक संकारक कहलाएगा। यदि ए कैप तथा बी कैप दो रैखिक संकारक हैं, ए कैप तथा बी कैप कैसे हैं, दो रैखिक संकारक हैं। यदि ए कैप तथा बी कैप दो रैखिक संकारक हैं, इस रैखिक संकारक की विशेषताएं पढ़ रहे हैं तो जो ऑपरेटर ले रहे हो आप linear operator लेने पड़ेंगे अपने को। रैखिक संकारक हैं, यदि ये दोनों गुणनफल के रूप में किसी फलन पर लागू होते हैं, किसी फलन पर लागू होते हैं, तब इसे गुणात्मक संकारक कहते हैं, तब इसे गुणात्मक संकारक कहते हैं। देखो रैखिक संकारक ऑपरेटर, linear operator जो इंपॉर्टेंट है, इसकी विशेषताएं और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ए कैप और बी कैप दो रैखिक संकारक हैं, यदि दोनों गुणनफल के रूप में किसी फलन पर लागू होते हैं तो इसे क्या कहेंगे, गुणात्मक संकारक कहेंगे। फॉर एग्जाम्पल अपन ले लें, एग्जाम्पल से अच्छे समझ में आएगा कि ए कैप और बी कैप दो कोई फंक्शन ऑपरेटर है, और कैसे ऑपरेटर है, linear operator, रैखिक संकारक। ये दोनों गुणा के रूप में किसी फंक्शन के ऊपर अप्लाई होते हैं, यानी इनको दोनों का गुणा। तो इसको अपन क्या लिखेंगे, ए कैप साई, और ये क्या लिखेंगे, बी कैप साई। यानी इस साई के ऊपर ए कैप भी अप्लाई होगा, बी कैप भी अप्लाई होगा, और दोनों का मल्टीपल है। तो यहां से देखो क्या होगा, कोई नया फंक्शन आएगा। इसको नया फंक्शन कोई मान लें, जैसे ए कैप साई के ऊपर अप्लाई होता है, तो अपन मान लें कि इसकी जो वैल्यू आती है वो फाई वन है। बी कैप साई के ऊपर लागू होता है, कोई भी ऑपरेटर किसी फंक्शन के ऊपर लागू होता है तो नया फंक्शन आता है, इसका मान लें अपन फाई टू, तो phi one into phi two दोनों ही नए फंक्शन है, इसको अपन मान लें एफ। ये क्या है, कोई न्यू फंक्शन है। और ऑपरेटर का यही मीनिंग है, किसी भी फंक्शन के ऊपर कैसे भी लागू हो तो नया फंक्शन अपने को मिलना चाहिए। तो ये अपने पास है दूसरा गुणात्मक संकारक। पहला है योगात्मक संकारक, दूसरा है अपने पास गुणात्मक संकारक, तीसरा अपन पढ़ेंगे इकाई संकारक, यूनिट ऑपरेटर। तीसरी जो प्रॉपर्टी है इसके लिए क्या है, इकाई संकारक यानी यूनिट ऑपरेटर। तीसरी जो विशेषता है कि रैखिक संकारक कैसा है, एक यूनिट ऑपरेटर है। रैखिक संकारक एक ऐसा संकारक है जिसको किसी भी फंक्शन के ऊपर अपन अप्लाई कर दें तो उसमें फलन में कोई परिवर्तन नहीं होता है। यानी इस यूनिट ऑपरेटर को आप किसी भी फंक्शन के ऊपर अप्लाई कर देना तो फंक्शन में किसी भी प्रकार का चेंज नहीं होगा। एकमात्र ऐसा ऑपरेटर है जो किसी फंक्शन के ऊपर लागू करने से फंक्शन में कोई चेंज नहीं होता, फंक्शन सेम रहता है। तो इकाई संकारक, इकाई संकारक वह संकारक है जिसे किसी फलन पर लागू करने पर, किसी फलन पर लागू करने पर फलन के मान में कोई परिवर्तन नहीं होता है, कोई परिवर्तन नहीं होता है। तो ये इकाई संकारक एक ऐसा संकारक है जिसे किसी भी फंक्शन के ऊपर आप लागू कर दो तो फलन में कोई परिवर्तन नहीं होता है। जैसे मैथमेटिक्स में आप इसको यूनिट यानी वन बोल सकते हो, क्योंकि वन को किसी भी संख्या से मल्टीप्लाई करें अपन तो संख्या में कोई भी चेंज नहीं होता। जैसे वन को फोर से करें तो फोर का फोर रहना है, वन को फाइव से कर दें कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ऐसा अपने पास क्वांटम मैकेनिक्स में ऑपरेटर अवेलेबल है। अपने को कोई कह दे कि अपने पास कोई वेव फंक्शन है, उसके ऊपर एक ऑपरेटर ऑपरेट करो जिससे फलन में कोई चेंज नहीं हो, तो आप यूनिट वेक्टर, यूनिट ऑपरेटर का यूज करोगे, इकाई संकारक का यूज करोगे, क्योंकि बाकी ऐसा कोई ऑपरेटर नहीं है अपने पास जो फलन के मान में चेंज नहीं करता। और ये अपने आप में एक अपवादित है, क्योंकि संकारक की डेफिनेशन अपने एक ऐसी डेफिनेशन पढ़ते हैं जो किसी भी फंक्शन के ऊपर लागू होता है तो नया फंक्शन मिलता है। यूनिट ऑपरेटर एक एकमात्र ऐसा ऑपरेटर है जिसे किसी भी फंक्शन के ऊपर अपन लागू करें तो फंक्शन में कोई चेंज नहीं होता है। तो उसकी डेफिनेशन से रेंज से बाहर है ये, मान लो आउट ऑफ रेंज है। इसे लिखते हैं आई कैप से, इसे आई कैप से व्यक्त करते हैं। इसको बेचारे को आई कैप से लिखते हैं। ये कोई साई है वेव फंक्शन, इसके ऊपर यूनिट वेक्टर अप्लाई करें तो साई ऐसा कैसा आ जाएगा। किसी भी यूनिट वेक्टर को किसी फंक्शन के ऊपर ऑपरेट करें तो फंक्शन है वो क्या रहेगा, एज इट इज रहेगा। इसके लिए अपन ऐसे भी कर सकते हैं, जैसे आई कैप और ए कैप दो <clears throat> मल्टीपल में है अपने पास कोई भी ऑपरेटर, इसको ऐसे भी लिखते हैं A cap into I cap, यानी इसको मल्टीप्लाई कैसे भी कर दे तो कहने का मतलब ए कैप ही आपको मिल जाएगा। ए कैप को आई कैप से लेफ्ट साइड मल्टीप्लाई कर दे, ए कैप को आई कैप से चाहे राइट साइड मल्टीप्लाई कर दे, अपने को जो वैल्यू मिलेगी वो ए कैप ही मिलेगी। तो ये इसकी थर्ड प्रॉपर्टी है। पहला अपन ने पढ़ा योगात्मक संकारक, दूसरा अपन ने पढ़ा गुणात्मक संकारक है, तीसरा अपन ने पढ़ा यूनिट वेक्टर। एक अपने पास नल और जीरो वेक्टर है, शून्य संकारक, और उसे किसी भी फंक्शन के ऊपर अपन अप्लाई कर दें तो उसकी वैल्यू जीरो कर देता है वो।
फोर्थ है अपने पास शून्य संकारक, नल और जीरो Operator, नल और जीरो Operator. ये क्या होता है कि किसी भी संकारक के ऊपर इसे लागू करें, परिणाम आपको क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा, यानी रिजल्ट को जीरो कर देता है। तो अपन इसके डेफिनेशन लिखे तो क्या लिखेंगे, शून्य संकारक यानी जीरो Operator, नाम ही बेचारे का जीरो है, किसी भी फंक्शन के ऊपर लग गया जीरो कर देगा। शून्य संकारक एक ऐसा संकारक है जिसे किसी फलन पर लागू करने पर, जिसे किसी फलन पर लागू करने पर परिणाम शून्य प्राप्त होता है। और इसे लिखेंगे, इसे जीरो से ही व्यक्त करते हैं, इसे जीरो कैप से रिप्रेजेंट करते हैं यानी व्यक्त करते हैं। ये है भाई शून्य संकारक, जिसे किसी भी फंक्शन के ऊपर लगा दो रिजल्ट जीरो मिलेगा। इसका एग्जाम्पल लें तो ये कोई फाई साई अपने पास कोई वेव फंक्शन है, इसके ऊपर कल को भूल भूल से जीरो Operator लगा दिया तो इसका रिजल्ट क्या कर देगा, ये जीरो कर देगा। तो ये है अपना शून्य से, शून्य संकारक। तो आज का अपना लेक्चर था संकारक किसे कहते हैं। संकारक एक ऐसी मैथमेटिकल ऑपरे-, ऑपरेशन है जिसे किसी भी फंक्शन के ऊपर अप्लाई करें तो नया फंक्शन मिलता है अपने को। उसके बाद में अपने सबसे पहला जो संकारक पढ़ा वो पढ़ा है रैखिक संकारक। इसके बाद में और भी संकारक अपन पढ़ेंगे, रैखिक संकारक है, हर्मिशियन संकारक है, तो ये कई प्रकार के अपने पास Operator हैं जिनको अपन पढ़ेंगे। रैखिक संकारक तो एक ऐसा संकारक है जिसको किसी दो फंक्शन के योग के ऊपर लगाएं तो वो अलग-अलग लग जाता है, यानी ए कैप को psi one plus psi two के ऊपर अप्लाई करें तो A cap psi one plus A cap psi two अपन लिख सकते हैं। और रैखिक संकारक की विशेषताएं, चार विशेषताएं अपन ने डिस्कस की हैं। फर्स्ट प्रॉपर्टी है इसकी योगात्मक संकारक यानी एडिटिव Operator, यानी दो संकारक रैखिक हैं ए कैप और बी कैप, तो उनका योग करें वो भी क्या मिलना चाहिए, रैखिक संकारक होना। एक नोट लिखा है तो जो काफी इंपॉर्टेंट है, रैखिक संकारक जो हैं वो क्रम विनिमय नियम का पालन करते हैं, यानी कम्यूटेटिव लॉ को फॉलो करते हैं। A cap plus B cap result वही मिलेगा जो B cap plus A cap आप लिखोगे। सेकंड अपन ने गुणात्मक पढ़ा मल्टीप्लेटिव, Operator, तो उसके बारे में भी अपने डिस्कस किया। थर्ड है अपना यूनिट वेक्टर, जो एक ऐसा वेक्टर है जो किसी भी फंक्शन पर अप्लाई होता है तो उसकी वैल्यू वन कर देता है, सॉरी उसमें कोई चेंज नहीं करता। और जीरो ऑपरेटर एक ऐसा ऑपरेटर है जो किसी भी फंक्शन के ऊपर लागू होता है तो उसकी वैल्यू वो जीरो कर देता है।